तो चलो प्यारे पच्छे इस वाले क्वेश्चन को देखो इसमें क्या कहा जा रहा है कि अगर फीगर सो यह बाड़ी आप मास M है और वो उनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कर रहा है और रेडियस के पाथ पर तो चेंज इन एक्सलेशन बीटूइन पीटू तो जब पार्टिकल युके बहुत है प्यर्ट पीट्यंट तो उसका एक्सलेशन सेंटी पीटर साथ स्रकूल में वह इधर है उसका नाम एवफेउर जब पार्टिकल ऌड़ीर ? टो उसका नाम एटू है और इंट्रेस्टिंग बात है कि वेक्टर एवन ईसनाट इकुल paljon टूदे टुन लेकिन A1 और A2 का मेगनिचूड आपस में बराबर होता है जब uniform speed होती है तो uniform speed होती है क्या होता है centipetal acceleration b square over r तो अब हम सबको पता है कि यह अगर vector A1 vector इधर है तो अगर मैं इसमें change निकालता हूँ तो change कैसे निकालते हैं final में से initial घटा देते हैं change in vector is equal to final में से initial मलब A2 vector minus A1 vector और A2 vector कितना है A2 vector है b square r minus j cap और A1 vector है b square over r i cap minus i cap और यह minus minus plus हो जाएगा कि यह minus आजाएगा ना यह दोनों minus है तो अब इनका magnitude लोगे तो delta delta a mod जो आजाएगा change in magnitude vector यह b square और r square under root ठीके ना तो यह this is the finally change in vector magnum b square मलब d option सही है दूसरा अगर देखो दूसरा method यह मैं बताया था एक powerful अगर ट्रीक बताया था है second method इसको ट्रीक से कर सकते हो ठीक न वो ट्रीक क्या था जब कोई भी vector physics में इस तरह से change होता है सिर्फ उसका magnitude change हो तो उस vector के magnitude में change 2x sin theta by 2 होता है बात आरा समझ में यह कब लगता है जब कोई vector इस से बदलता है कि सिर्फ उसका direction बदले magnitude नहीं बदले तो उस vector के magnitude में कितना change आएगा वो यहां 2x lesson a और sin theta 90 by 2 इन दोनों vector के भी इसका angle मनलब 2a sin 45 2a sin 45 मनलब 2b square over r 45 by 1 by root 2 सिंप्लिफाय करने के भी स्काइर आर रूट टू ठीक ना तो मतलब डी ऑप्शन सही है ठीक ना यह वाला जो ट्रीक है वह सौर्ट वीडियो देख लेना अगरे डाउट है इसमें तो सौर्ट सेक्शन में जाना और वहां पर मनलब इस पर बहुत सारा सवाल सालों किया हूँ